प्यारे साथियों नमस्कार,
माइक नहीं आंसर।
प्यारे साथियों नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है DLS Education Vidyakul. प्यारे साथियों, आज आपको हम बताने वाले हैं जो आपकी एग्जाम होने वाली है गणित की नाइन्थ की फाइनल एग्जाम में, उसका Subjective क्वेश्चन। काफी बच्चे इंतजार कर रहे थे कि सर Subjective क्वेश्चन कहाँ है, कब बताइएगा। तो साथियों, जैसा कि आपसे हम वादा किए थे कि छह बजे आपको हम लेकर आएंगे Subjective क्वेश्चन, जो कि हम और शुभम सर आपके साथ होंगे और आपको बताएंगे इस प्रकार से जो पेपर होंगी, ये इस तरीके से पेपर में जो आपको जैसे एग्जाम देने जाओगे तो इस प्रकार से होगा। और इसका जो भी क्वेश्चन करनी है, जैसा हम लोग हमने आपको बताया कि सर तीस Subjective क्वेश्चन पूछा जाएगा, लघु उत्तरीय क्वेश्चन, जिसमें से पंद्रह क्वेश्चन आपको बनाने होंगे और उसके साथ साथ साथियों आठ जो होगा आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन होगा, जिसमें से सिर्फ सिर्फ चार क्वेश्चन बनाने होंगे। तो यानी कि हम लोग यहाँ पे आपको बताने वाले हैं, हम और शुभम सर, पंद्रह लघु उत्तरीय क्वेश्चन और चार आप सभी का दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन। तो साथियों क्या तैयार हो? एक बार शेयर कर दीजिए। जब तक हजार बच्चे नहीं लाइव होते हैं अभी, तब तक हम लोग क्वेश्चन की शुरुआत नहीं करेंगे। एक बार साथियों शेयर कर दीजिए। बहुत बढ़िया, आठ सौ प्लस बच्चे हो चुके हैं। एक बार शेयर करना साथियों फटाफट से। बहुत बढ़िया सर, ये खुशी की बात तो यह है कि अभी हम लोग क्लास शुरू नहीं किए थे तब तक जो है हजार बारह सौ बच्चे लाइक करके बैठे हुए थे।
सही बात है सर।
और बच्चों के लिए हमने टारगेट दे रखी है कि वन मिलियन जो है ना वही कल बच्चे शायद कंप्लीट कर देंगे, है ना। और आज लाइव हम लोग दिखाने वाले हैं कि कितने बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, है ना।
हाँ सर, कल तक। तो जल्दी जल्दी बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों ये क्या बच्चों ये जो प्रैक्टिस हम लोग करवाने जा रहे हैं उसको ज्यादा से ज्यादा बच्चे पढ़ सकें, देख सकें और एग्जाम में अच्छा कर सकें।
तो साथियों आइए शेयर कर, सर हजार बच्चे हो गए यार, हम लोग शुरुआत करते हैं और साथियों बताते हैं कि कौन कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे गए।
तो आ जाओ आ जाओ आ जाओ प्यारे प्यारे बच्चों, जल्दी से आ जाओ और शुरुआत कर देते हैं बढ़िया तरीके से।
तो साथियों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका क्वेश्चन जो है इस तरीके से पूछा जाएगा, जो कि सर यहाँ पे सबसे पहले क्लिक करते हैं। सर कितने नंबर क्वेश्चन हम लोग बच्चों को सॉल्व कराए हैं, ये क्वेश्चन नंबर वन है, है ना।
प्रश्न जी सर,
तो साथियों देखना क्वेश्चन नंबर वन जो है, और हम लोगों ने पहले बता दें कि यहाँ पे पहले से हम लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व करा रखा है ताकि समय बचे, है ना, और कम समय में आपको सब कुछ हम लोग बता सके।
यस सर।
ओके डन, तैयार हो? पेपर पेन लेकर के तैयार हो लिखने के लिए? तो चलिए साथियों, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है सर, यहां पे ध्यान दीजिएगा। सर क्वेश्चन कह रहा है कि पांच और सात के बीच चार परिमेय संख्या ज्ञात करना है ना।
बस
तो कैसे ज्ञात करना है, यहां पे आप बोर्ड पे देखिए भाई साहब। सर इसको हम लोग फटाफट से दिखाते हैं बच्चों को कि कैसे ज्ञात होगी। अब देखना यहां पे चार, यहां पे हम लोग को परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए बोला था, तो यहां पे पांच और छह के बीच चार परिमेय संख्या, क्या संख्या ज्ञात करनी है बाबू, परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो यहां पे देख सकते हो कि कैसे सर ज्ञात किए, सर समझाएंगे इसके आगे।
बच्चों पांच और छह के बीच में अगर परिमेय संख्या ज्ञात करनी है तो संख्याएं हमारी कुछ भी हो सकती हैं जो पांच और छह के बीच में हो। मैंने क्या किया बच्चों, देखो एक बार पांच लिखा और यहाँ पे क्या लिखा, छह लिखा। अब पांच दशमलव एक, पांच दशमलव दो, पांच दशमलव तीन, पांच दशमलव चार, पांच दशमलव पांच, पांच दशमलव छह, कुछ भी ले सकते हो, जो आपका मन हो वो ले लो।
केवल हमको चार संख्याएं लिखनी है, इसलिए मैंने चार संख्याएं लिखी।
तो साथियों कहने का मतलब यह है कि पांच और छह के बीच अगर हम लोगों को परिमेय संख्या ज्ञात करनी है तो पांच और छह हमने लिखा और पांच के बाद से क्या लिख सकते हैं, पांच पॉइंट वन लिख सकते हैं, पांच पॉइंट यहाँ पे टू लिख सकते हैं, पांच पॉइंट थ्री वही यहाँ पे लिखा गया है। और इस प्रकार से आप लोग ये रेखा जो है इस तरीके से दर्शा भी सकते हो अपने पेपर में। तो इसे नोट कर लो, स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो। सर एक बार हम लोग हट जाते हैं, बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले ले और इसका हम लोग ने पीडीएफ भी दे रखी है, परेशान मत हो, इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा।
जी सर।
और जिस प्रकार से आप लोग एग्जाम हॉल में लिखोगे ना वो सब कुछ हम लोग पीडीएफ समझाने वाले हैं, ठीक है। Then अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं सर, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़िए सर। अगला क्वेश्चन हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करा रखी है। तो यहाँ पे अगले नंबर क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो सर दूसरा नंबर आखिर क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो ध्यान दीजिएगा। सर दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या था बच्चों के लिए कि पंद्रह, बताइए सर।
पांच पंद्रह रूट पंद्रह को तीन रूट पांच से भाग करना है। पंद्रह रूट पंद्रह और तीन रूट पांच को भाग करना है बच्चों। देखो कितना आसान सा सवाल है, एकदम बढ़िया शानदार सा सवाल है, देखेंगे
तो साथियों देखो ये क्वेश्चन अगर आपकी यहाँ पे एग्जाम में पूछी गई है कि पंद्रह रूट पंद्रह को, को तीन रूट पांच से भाग देनी है, तो आखिरकार कैसे भाग दिया जाएगा, यहाँ पे देखिएगा साथियों। देखो यहाँ पे किस प्रकार से जो है वो शुभम सर जो है और हमने मिलकर के इसे सॉल्व कर रखी है। पहले यहाँ पे हल लिखना है, ये काम जो होगा साथी वो ब्लैक पेन से करना है, ठीक है। और ये जो सॉल्यूशन है ना वो आपको ब्लू पेन से करना है, और ये भी आप लोग अपना पेपर में क्या करेगा सर, ब्लैक पेन से करना है, ठीक है।
ब्लैक पेन से करना,
और इसको शुभम सर जो है पूरी तरीके से लिख करके बैठे हुए हैं और आपको वो पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। ग्यारह सौ लाइव हो चुके हैं सर, बच्चे कह रहे हैं सर ग्यारह सौ है, सर ग्यारह सौ लाइव नहीं, ये पच्चीस सौ लाइव का जो है ना वो टारगेट जो है आपका ये आपको क्रॉस करना चाहिए आज, यानी कि इससे ज्यादा सब्सक्राइब होना, ये आपका शेयर होना चाहिए। सर कैसे बना हुआ है सर एक बार बच्चों को समझाएंगे।
एकदम बढ़िया तरीके से। बच्चों देखो पंद्रह रूट पंद्रह है और बटे तीन रूट पांच है। पंद्रह लिख लिया मैंने और रूट पंद्रह को क्या लिख सकते हो, रूट तीन गुणे रूट पांच, पांच तिहाई पंद्रह होगा। अब रूट पांच से रूट पांच को कैंसिल कर दो और तीन से पंद्रह को काट दो, तीन पचे पंद्रह, पांच रूट तीन, आंसर आ गया।
यानी कि पांच रूट थ्री जो होगा आपका साथियों आंसर हो जाएगा। तो ये आप तरीके से लिख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो तो ले सकते हो फटाफट से। साथियों सर बच्चों को सबसे पहले हम लोग दिखाना क्या चाहते हैं, सब्सक्राइब, कि किस बच, कितने बच्चे जैसे टारगेट बच्चे ने रखे हुए हैं कि सर इसे हम लोग वन मिलियन जितना जल्दी हो सकता है सर इसे हम लोग करने वाले हैं। तो यहां पे देख सकते हो सर ये आपका प्यार है, देखिए सर किस तरीके से बच्चों का प्यार बढ़ रहा है।
जल्दी जल्दी बच्चों सब्सक्राइब करते रहिए और बढ़िया तरीके से बहुत तेजी से बच्चे अपने चैनल को क्या करना है बच्चों, एक मिलियन पूरा कर देना है, शानदार अपने परिवार को पूरा करना है बच्चों।
तो जितने बच्चे सब्सक्राइब नहीं किए ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया
ये हमारा परिवार है बच्चों, क्या बात है बेटा।
सर, ये देख सकते हैं सर पचासी हो गए। और आज आपको मैं बता दूं इंग्लिश और मैथ की जैसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन खत्म होंगी तब तक ये नब्बे हो जाना चाहिए, है ना। और कल टारगेट सर वन मिलियन की, और कल एक शानदार सी पार्टी होगी जो कि बच्चों को बताया गया है। ये लग रहा है मुझे कि कल हो जाएंगी, है ना। तो पूरा कर देना साथियों, एक बार सब्सक्राइब कर दो फटाफट से जितनी जल्दी हो सकता है। अगले क्वेश्चन के बढ़े, एक बार कर दो फटाफट से सर। और सर बीस मार्च को बच्चों को बता, ये बता रखे हैं ना कि शाम सात बजे जरूर जुड़ना।
हाँ बच्चों 20 मार्च को सात बजे जरूर जुड़ना है, क्योंकि आप लोगों के लिए एक बहुत शानदार सा गिफ्ट है। शानदार सा गिफ्ट क्या आपकी क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली है और आप लोगों को पूरा वेल मेंटेन्ड रूटीन बताया जाएगा, जो कि हमारे मंटू सर आपको पूरी जानकारी देंगे।
सर आज हम लोग ने जो रणनीति की है बैठ करके हम लोग चार से पांच घंटा एक बार फिर से हम लोग ने ये किया, बातें की सर किस तरीके से बच्चों को 2025 में टॉपर बनानी है, क्योंकि ये आप भी बच्चे जो होंगे वो तो इनकी एग्जाम नाइन्थ की खत्म हो गई, अब ये जाएंगे बच्चे किसमें, टेंथ में जाएंगे और 2025 में इनकी एग्जाम है।
टेंथ में जाने वाले हैं सर।
तो इस सब कुछ जिम्मेवारी हम लोग के, ये आपकी जिम्मेदारी जो हमारी है और हम लोग बेहतर करके सर दिखाएंगे यहाँ पे। चलिए तब तक फिलहाल आप लोग जितने बच्चे सब्सक्राइब किए सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करिए साथियों, और एक बार शेयर कर देना फटाफट से। ओके, बहुत बड़े सर शेयर करना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि अगला क्वेश्चन जो है वो क्या कह रही है। तो साथियों अगला नंबर जो क्वेश्चन है वो देख सकते हैं इस प्रकार से पूछा गया है। अब देखो इसमें से किसी भी पंद्रह क्वेश्चन का जवाब देना था, है ना सर, किसी भी पंद्रह क्वेश्चन का जवाब देना था।
हाँ सर।
तीस लघुत्तरीय क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसमें से किसी भी तीस में से पंद्रह क्वेश्चन का जवाब दे देना था। तो साथियों हम लोगों ने इसके बाद से जो तीसरा नंबर बताए हुए हैं, तो तीसरा नंबर सर क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे कि फोर बटे root seven plus root five के हल का परिमेयकरण करना है।
हाँ सर, तीसरा। जी सर।
अब ये परिमेयकरण कैसे होगी हमारे शुभम सर बताएंगे आपको कि हर का परिमेयकरण ये जो होगा वो किस प्रकार से होता है। तो सर हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे और यहाँ पे देखिए सर,
बहुत शानदार तरीके से बच्चों करना है सवाल को, सवाल में कुछ है नहीं, सीधी बात। इसका हमें क्या करना है बच्चों, देखो इसका इसका करना है, जल्दी से शेयर करो बच्चों, और बढ़िया तरीके से शानदार तरीके से बताया जा रहा है।
तो सर एक बार जल्दी से शेयर कर दो फटाफट से पहले।
ये क्या है बच्चों, four upon root seven plus root five, ये सवाल है हमारा, इसका परिमेयकरण करना है। तो केवल कुछ नहीं करना परिमेयकरण में, ये केवल जो हर में प्लस दिया गया है इसको यहाँ माइनस कराओ और ऊपर नीचे गुणा कराओ, बस गुणा करा के केवल हल कर देना है। चार से रूट सात माइनस रूट पांच में गुणा कराओ और यहाँ रूट सात प्लस पांच रूट सात माइनस पांच। यहाँ पे क्या लगा बच्चों, ये जो लिखा है रूट सात का स्क्वायर और माइनस में रूट पांच का स्क्वायर, इसका मतलब क्या, ए प्लस बी और ए माइनस बी क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। बस फॉर्मूला यहाँ पे लगाओ बच्चों, और कुछ नहीं करना है आप लोगों को। यहाँ पे सात माइनस पांच आ गया, दो आया, दो से कटा चार, बचा कितना, रूट सात माइनस रूट पांच बराबर दो रूट सात माइनस रूट पांच। कितना आसानी सॉल्व हो गया।
तो साथियों ये फटाफट से जैसे पेपर में जाना है क्वेश्चन करके,
आ जाना है बच्चों, और बढ़िया तरीके से सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है बच्चों, एकदम बढ़िया तरीके से आपको सवाल बताए जाएंगे, मस्त तरीके से बताए जाएंगे बच्चों।
तो साथियों एक बार शेयर करिए फटाफट से जल्दी से। चलिए सर अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों के लिए क्या है। तो अगला क्वेश्चन सर पांचवें नंबर क्वेश्चन कह रही है, पांचवें नंबर क्वेश्चन सॉल्व हुआ है ना सर, कह रहा है कि यदि x माइनस वन और four x cube plus three x square minus का फोर एक्स प्लस के का एक गुणखंड है तो, तो k का मान जो है ज्ञात करनी है।
हाँ हुआ है, हुआ है।
ये हुई है सॉल्व सर। चलिए आइए बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं कि इसके क्वेश्चन को किस प्रकार से जो है वो सॉल्व की गई है और आपके एग्जाम में जब आएंगी तो कैसे आपको सॉल्व करनी है।
हाँ सर, सर, सर अब देखो बच्चों क्या है प्रश्नोत्तर नंबर चार आपको सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना, ये ए प्लस बी लिखा है, ये ए माइनस बी लिखा है। रूट थ्री को ए मानो और ये रूट ये जो दो है इसको बी मान लो। देखो ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्मूले पे सीधे पुट करेंगे, रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस दो का स्क्वायर हो जाएगा, और ये रूट तीन और रूट तीन का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और दो दूनी चार, तीन माइनस चार, तीन से चार घटाएंगे तो कितना आएगा, एक। मैंने कहा माइनस एक होगा, ये क्यों होगा, क्योंकि बड़ा वाला साइन क्या है, माइनस में है, बस काम खत्म सवाल का।
तो यानी कि बच्चों ये आपका जो होगा वो माइनस वन जो होगा वो चार नंबर प्रश्न का ये जवाब हो जाएंगे, ठीक है। तो साथियों बढ़ते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की ओर, एक बार सर शेयर करना फटाफट से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं अगला नंबर जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन हम लोगों का क्या कह रहा है। तो यहाँ पे पांचवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़े तो पांचवें नंबर साथियों क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि यदि x minus one और four x cube plus three x square minus का फोर एक्स प्लस के का एक गुणखंड हो तो k का वैल्यू बताना है। साथियों कौन कौन जो है वो k का वैल्यू बता सकता है, फटाफट से बताना मुझे k का वैल्यू कौन कौन बताएगा, कैसे बनेगा। आइए आपको हम समझाते हैं कि आखिरकार ये जो वैल्यू होगी वो किस प्रकार से बनेगी। सबसे पहले जो क्वेश्चन हम लोग का दिया गया था यहाँ पे देख सकते हैं कि x minus one और यहाँ पे कह रहा है कि four x cube plus three x square minus four x plus k दिया गया था। अब सबसे पहले जो ये हम लोग का दिया है x minus का वन, इसके बराबर हम लोग मानेंगे जीरो, है ना, सारी चीजें यहाँ पे लिख दी गई है। जब x minus one बराबर जीरो है तो x बराबर कितना हो जाएगा सर वन। अब क्या करेंगे सर, x का वैल्यू क्या करेंगे, जो वन है वो इस बहुपद में रखेंगे। अब बहुपद क्या कह रहा था हम लोग का, four x cube plus three x square minus का फोर एक्स प्लस का के। तो ये क्या करेंगे, जहां जहां x था वहां वहां हम लोग क्या करेंगे वन रखेंगे। जैसे ही वन हमने रखा तो इसके बाद से हम लोग आया यहाँ पे फोर प्लस थ्री माइनस का फोर प्लस के, यानी कि फोर से फोर कट जाएगा, बचेगा थ्री प्लस के। तो यानी कि थ्री प्लस जब के बचेगा साथियों, थ्री प्लस हम लोग का के बचेगा बराबर अगर जीरो आता है तो के बराबर क्या हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा हम लोग का माइनस का थ्री, क्योंकि ये प्लस वाला है, जब आ, आ, इसको हम लोग बराबर के इस साइड भेजेंगे तो आसानी से क्या हो जाएगा सर, माइनस में हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा सर तीन नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं
क्या बात है बच्चों, देखो मंटू सर कितना मेहनत से और कितना बढ़िया तरीके से, एकदम शानदार तरीके से आप लोगों को बता रहे हैं बच्चों। आप लोग लाइक कर दीजिए और बढ़िया तरीके से शेयर कर दीजिए, दबा के शेयर करिए बच्चों।
सर। अगला नंबर क्वेश्चन देखिए, अगला नंबर बाबू क्वेश्चन कह रही है कि यदि x बराबर माइनस थ्री है पर बहुपद फाइव एक्स माइनस का four x square plus three का मान जो होगा वह क्या होगा।
अमन
साथियों इसका वैल्यू जो होगा, इसका मान जो है वो बताना हम लोग को फटाफट से कि इसका वैल्यू जो होगा वो क्या निकल के आएंगी। तो ये हम लोग कह रहा है कि सर x बराबर माइनस का थ्री है, ठीक है। तो यहां पे हम लोग इसे क्या करते हैं सर, सॉल्व करते हैं। यहां पे साथियों कह रहा है कि x बराबर माइनस का थ्री और यहाँ पे कह रहा है कि फाइव एक्स माइनस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री। तो यहाँ पे जहां जहां x है साथियों वहां वहां हम लोग क्या रखेंगे सर फाइव, यहाँ पे जो है जहां जहां हम लोग का एक्स है ना वहां वहां इसके माइनस का थ्री का वैल्यू रखेंगे, तो फाइव इंटू माइनस का थ्री माइनस का फोर इंटू माइनस का थ्री का स्क्वायर प्लस का थ्री। जैसे ही हम सॉल्व किया तो पांच थ्री कितना होगा सर, पंद्रह हो गए। यहाँ पे माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे हो जाएगा सर तीन थ्री का नौ, और ये हो गया माइनस चार को माइनस चार वैसे रख दिया गया, और तीन प्लस तीन, तो यहाँ पे करेंगे सर पंद्रह का माइनस का पंद्रह, नौ चौका छत्तीस माइनस में या प्लस का तीन। जैसे इसके हमने सॉल्व किया तो ये कितना बचा सर, हम लोग का बचा माइनस का फोर्टी एट बचा, जो कि हम लोग का ये बिल्कुल ही क्या हो जाएगा सर, सही जवाब हो जाएगा।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
ओके चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, एक बार आप लोगों को दिखाना चाहेंगे कितने बच्चे जो है वो आप लोग कितना प्यार दिखा रहे हैं, फटाफट से यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। ये देखिए साथियों, ये इस तरीके से आपका प्यार है। ये देखिए किस तरीके से जितने भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, एक बार साथियों फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। मैं वीडियो में देख रहा हूँ कि क्या हो गया। सबसे पहले यहाँ, ठीक है, ये वाली है, और जैसे हम वो दबाइएगा, हाँ इसको कट कर देते हैं, पूरी तरीके से इसको कट कर दीजिए, छोड़ दीजिए इसको, तो कट कर दीजिए सर।
ठीक
आगे सर इसको करेंगे तो वाई और इसको करेंगे तो ये आ जाएगी, ठीक है।
ठीक। तो चलो बच्चों प्रश्न नंबर छह के बाद प्रश्न नंबर सात को सॉल्व करते हैं, एकदम आसान तरीके से, बढ़िया तरीके से सॉल्व करने वाले हैं, है ना। तो चलो बच्चों देखो प्रश्न नंबर सात आपका है क्या, कह क्या रहा है, एकदम बढ़िया तरीके से देखो बच्चों क्या कह रहा है। देखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस ना plus nine x plus eighteen, इसका क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो बच्चों देखो कितना आसान सा सवाल है, x square plus nine x plus eighteen, इसको यहीं कर दें क्या, यही कर दे क्या, देख तो देखो बच्चों जरा, x square plus nine x plus eighteen, तो एक्स स्क्वायर हुआ और प्लस नाइन एक्स और प्लस एटीन, नाइन एक्स को दो बार तोड़ो, सिक्स एक्स प्लस में क्या हो जाएगा थ्री एक्स, और प्लस में क्या हुआ एटीन हो गया बच्चों। देखो एकदम शानदार तरीके से छोटे में, अब x कॉमन ले लो, इसमें क्या बचेगा x प्लस सिक्स बचा, इसमें प्लस तीन कॉमन ले लो, यहाँ पे क्या बचेगा x प्लस सिक्स बचेगा। अब देखेंगे क्या कि यहाँ पे x प्लस तीन जो बाहर है उसको एक ब्रैकेट में लिख लो, और जो एक और ब्रैकेट जो बचा जो कॉमन है उसको एक ब्रैकेट में डाल दो भैया। बाहर बाहर वाले को क्या बच्चों एक ब्रैकेट में, अंदर अंदर वाले को एक ब्रैकेट में। सवाल सॉल्व, गुणनखंड हो गए बच्चों, सभी लोग नोट कर लो, बढ़िया तरीके से नोट करो और सब्सक्राइब करो बच्चों, शेयर करो तेजी से, संख्या बढ़नी चाहिए क्योंकि आपको सारा सारा क्वेश्चन कराया जा रहा है, एकदम शानदार तरीके से कराया जा रहा है। चलो बच्चों, जो हवाओं से होड़ लेते हैं तूफानों को मोड़ देते हैं, जिन्हें चाह मंजिल की होती है दीवारों को तोड़ देते हैं। चलो बच्चों जल्दी जल्दी बढ़ो, सब्सक्राइबर बढ़ाओ बच्चों जल्दी से। अब आगे का प्रश्न देखेंगे बच्चों क्या है, सीधे किए गुणा किए बिना अगला सवाल आपके पास क्या आ जाता है बच्चों, सीधा <clears throat> क्या आ रहा है बच्चों प्रश्न देखेंगे एक बार, सीधा गुणा किए बिना नवासी गुणे इक्यानवे का मान ज्ञात करना है, नवासी गुणे इक्यानवे का मान ज्ञात करना है। देखो कितना आसान सा सवाल है, इससे शायद आसान सा सवाल आपको कहीं मिले। क्या करना है बच्चों, नवासी और इक्यानवे का गुणा करना है, तो नवासी और गुणा इक्यानवे ऐसे लिखेंगे बच्चों। अब इसको सीधे गुणा नहीं करना, मतलब कोई सर्वसमिका लगाना है, तो करेंगे क्या, ये नब्बे से कितना कम है, ये नब्बे से कितना कम है, एक कम है, तो लिख दो बच्चों नब्बे माइनस एक। ये नब्बे से कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है, लिख दो भैया नब्बे प्लस एक। क्या लिखोगे, नब्बे प्लस एक। क्या लिखोगे बच्चों, नब्बे प्लस एक। अब क्या कोई सर्वसमिका दिख रही है क्या, A minus B A plus B, बता दो जरा एक बार मुझे, क्या कोई सर्वसमिका आपको दिख रही है क्या, बताओ एक बार जल्दी से, बताओ एक बार जल्दी से, कोई सर्वसमिका दिख रही है क्या? तो सर्वसमिका बच्चों दिख रही है क्या, A minus B A plus B, तो क्या होता है, ए का स्क्वायर कराओ, नब्बे का स्क्वायर हो गया, इधर माइनस एक का स्क्वायर कराओ बच्चों, ये देखो माइनस एक का स्क्वायर करा दो बच्चों, क्या माइनस एक का स्क्वायर करा दो बच्चों, ये एक है ना, ये एक है, एक का स्क्वायर कराओ बच्चों, देखो कितना आया, नब्बे का स्क्वायर कराएंगे आएगा इक्यासी सौ और माइनस में एक कितना आएगा बच्चों, अब घटा दो तेजी से इसको, घटा दो इसको तेजी से, कितना है, दस में से एक गया नौ, और कितना बचा यहां पर, नौ बचा बच्चों, नौ लिख दो, यहां पर बचा जीरो और ये हो गया आठ। देखो बच्चों यह देखो कितना आसानी से सॉल्व हो गया, ये आ गया आठ हजार निन्यानवे, इसका आंसर आ गया। देखो ये दोनों सवाल, आठवां और नौवां सवाल, सॉरी सातवां और आठवां सवाल दोनों यहां पर सॉल्व हो गए एकदम बढ़िया तरीके से। अब बच्चों देखेंगे क्या, अब देखेंगे क्या, देखो बच्चों ये आपका, ये आपका सोल्यूशन लिखा हुआ है, ये आपका सोल्यूशन लिखा हुआ है बच्चों, ये छह का सोल्यूशन है और ये क्वेश्चन नंबर सात जो मैंने सॉल्व करा दिया है वहां पर, ये उसका सोल्यूशन है बच्चों, आप सोल्यूशन भी उसका देख सकते हैं, एकदम शानदार तरीके से आपको सोल्यूशन दिया गया है। अब उसके बाद बच्चों अगर देखें तो क्वेश्चन नंबर आठ का भी सोल्यूशन आपके सामने है, क्या क्वेश्चन नंबर आठ का भी सोल्यूशन सामने है, मैंने वहां पर समझा दिया है आपको। अब आगे क्वेश्चन नंबर नौ पे आगे चलना है, कहां पर क्वेश्चन नंबर नौ में चलना है, तो चलो भैया क्वेश्चन नंबर नौ पे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, कह रहा है एक ऐसे कोण का, क्या बच्चों, एक ऐसे कोण का, का मा-, माप ज्ञात कीजिए जो अपने संपूरक कोण की माप से बत्तीस डिग्री कम हो। क्या भैया अपने संपूरक कोण की माप से कितना डिग्री कम हो, बत्तीस डिग्री कम हो। एकदम आसान सा सवाल है, कह दो कैसे। मैंने कहा संपूरक कोण क्या होता है, आपको सभी को नाइन्थ में पढ़ा चुका हूं मैं। क्या संपूरक कोण क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का होता है। कितने का संपूरक कोण कितने डिग्री का होता है, तो संपूरक कोण जानते हैं बच्चों कि दो कोणों का योग, क्या बच्चों दो कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। क्या एक सौ अस्सी डिग्री। कह, क्या सवाल में क्या कह रहा है बच्चों, कि ऐसे कोण का मान ज्ञात करें। मान लो कोण क्या है हमारा, माना कोण लिख लेंगे एक बार, माना कोण क्या है बच्चे, माना कोण थीटा है। क्या है बच्चों, थीटा। कोण कितना मान लिए, थीटा। तो इसका संपूरक क्या बनेगा, संपूरक क्या बनेगा बच्चों, जब दोनों को जोड़ने पे 180 आ रहा है, एक थीटा है तो दूसरा वाला क्या हो जाएगा, 180 माइनस थीटा। तो इसका संपूरक क्या बन जाएगा बच्चों, इसका संपूरक क्या बनेगा बेटा, तो इसका संपूरक बनेगा 180 माइनस में थीटा। अब ये थीटा बराबर लिखो 180 माइनस में थीटा। अब सवाल देख लो, ये इसका संपूरक है, संपूरक कोण की माप से कितने डिग्री कम है, कितने डिग्री कम है आप बताओ, कितने डिग्री कम है, तो कितने डिग्री कम है, ऐसे कोण की माप ज्ञात करना है जो संपूरक कोण से कितना हो, 32 डिग्री कम हो। तो कोण मैंने माना था कितना, कोण माना था थीटा, इसका संपूरक बना 180 माइनस थीटा। अब क्या कह रहा है, 32 डिग्री संपूरक से कम है तो 32 डिग्री जोड़ दो, तो क्या हो गया बच्चों, दोनों बराबर हो गए। जब दोनों बराबर हो गए, ये माइनस थीटा इधर आएगा तो प्लस थीटा, और एक थीटा और है तो कितना होगा, टू थीटा। बराबर देखो यहाँ पे 180 है, ये 32 प्लस में है इधर, और उधर जाएगा तो माइनस में 32 होगा, तो बराबर कितना आएगा बच्चों, 10 में से 2 गया 8, 7 में से 3 गया 4, कितना आया 148। कितना है बच्चों, 148 आया। तो 2 थीटा is equal to कितना, 148, 2 से काट दो, दो सते चौदह, दो चौके आठ, थीटा का मान कितना, थीटा का मान कितना, 74 डिग्री। तो ऐसे कोण का मान क्या होगा, 74 डिग्री होगा। क्या होगा, 74 डिग्री होगा। लगा लो आंसर, 74 डिग्री होगा, लगा लो आंसर। और देख लो बच्चों, देखो देखो बच्चों, मैं आपको दिखाता हूं, ये सॉल्व भी है पूरा पूरा, ये पूरा का पूरा सॉल्व भी है। ये देखो बच्चों, ये आपका पूरा का पूरा सॉल्व है। प्रश्नोत्तर नंबर 9, ये देखो बच्चों पूरा का पूरा सॉल्व है, पूरा का पूरा सॉल्व है। आपको सॉल्व पेपर में ऐसे करना है। सवाल कैसे करना है पेपर में, सवाल पेपर में ऐसे करना है, हल डालना है, हल के बाद मान कोण मान लो, फिर संपूरक कोण मान लो, प्रश्नानुसार ये बच्चों 74 डिग्री थीटा आ जाएगा मेरा, ठीक है ना। तो बच्चों चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। चलो चलो भैया बढ़ा दो भैया, जानदार तरीके से शेयर करो यार, शानदार तरीके से करो बच्चों। ऐसे क्वेश्चन कौन बताएगा, पूरा पूरा सवाल एक एक हल हल करके बच्चों। चलो अब अगले सवाल पर चलते हैं बच्चों, अब अगले सवाल पर चलते हैं बच्चों। दसवां सवाल क्या है, दसवां सवाल देखो ये और आसान है, एकदम आसान सवाल है। कह रहा है एक त्रिभुज है, क्या है, एक त्रिभुज है। चलो ये एक त्रिभुज बना लिया मैंने। फिर क्या कह रहा है, ए बी सी, ये एक त्रिभुज है मान लो। फिर कह रहा है इसके दो कोणों का योगफल, क्या कह रहा है, दो कोणों का योगफल। मान लो एक कोण ये है बच्चों, एक कोण ये है, एक कोण ये है, कोई भी एक कोण ये है, ठीक है, तीन कोण है, तो मैंने कहा दो कोण, तो एक कोण ए मान लो और प्लस में कोण बी मान लो। ये कितना है बच्चों, ये कितना है बच्चों, दे कोण का, दो कोणों का योगफल किसके बराबर है, तीसरे कोण के।
तीसरे कोण के बराबर है। तो कोण ए और कोण बी का योग किसके बराबर है? मान लो कोण सी के बराबर है। तो पहला और दूसरे कोण का योग तीसरे कोण के बराबर है, ये कह दिया। फिर कह रहा है तीसरे कोण का मान निकालना है। क्या करना है? तीसरे कोण का मान निकालना है। तो तीसरे कोण का मान बड़े आसानी से निकल सकता है। कैसे निकलेगा? कैसे निकलेगा बच्चों? अब कोण ए प्लस बी, अभी तीनों कोणों का योग कितना होता है जरा मुझे एक बार बता दो। तीनों कोणों का योग कितना होता है? त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग एक बार आप लोग बता देंगे, हैं? बताओ एक बार तीनों कोणों का योग कितना होता है त्रिभुज के? त्रिभुज के तीनों कोणों का योग आप लोग बता दो जल्दी से। 180 डिग्री, क्या 180 डिग्री है, ठीक है ना बच्चों, 180 डिग्री होता है। तो कोण ए प्लस में कोण बी प्लस में कोण सी बराबर कितना? 180 डिग्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू? 180 डिग्री हो जाएगा। अब कोण ए प्लस कोण बी बराबर क्या दिया गया है? एक कोण ए प्लस कोण बी बराबर कोण सी दिया गया है, तो कोण सी प्लस में कोण सी बराबर कितना? 180 डिग्री। तो टू कोण सी बराबर कितना बच्चों? 180 डिग्री। क्या टू कोण सी बराबर 180 डिग्री? दो से काट दो बच्चों कितना हो जाएगा? दो से काट दो बच्चों कितना हो जाएगा? चलो देखो बताओ एक बार, ये कितना दिया गया है भैया? दो कोणों का योगफल, क्या त्रिभुज के दो कोणों का योगफल तीसरे कोण के बराबर है, तो कोण ए कोण बी बराबर कितना हो जाएगा बच्चों? ये 180 दिया गया है बच्चों, देखो एकदम शानदार तरीके से। अब कोण सी हो गया यहां पर, यहां भी कोण सी हो गया, टू कोण सी बराबर कितना हो जाएगा? टू कोण सी बराबर कितना हो जाएगा बच्चों? चलो बताओ एक बार जल्दी से, टू कोण सी बराबर कितना? 180। अब दो से काट दो भैया कितना? 90 डिग्री। तो कोण सी बराबर कितना आया भैया? 90 डिग्री आ गया। कितना आया? 90 डिग्री आ गया बच्चों। एकदम आसान सा सवाल था, एकदम आसान सा सवाल था। अब अगला सवाल भी देख लो। यदि त्रिभुज के कोण दो अनुपाते तीन अनुपाते चार के अनुपात में है तो त्रिभुज के तीनों कोण ज्ञात करना है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है? त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। नोट कर लेना, लिख लेना, एकदम छाप लेना बच्चों। क्या त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? तो तीनों कोणों का योग होता है क्या? ए, कितना होता है? 180 डिग्री। अब बच्चों इसका भी देख लो बच्चों, तो तीनों कोण हैं, टू एक्स हो गया एक ठो, माना कोण यहां पर लिख लो, माना कोण कितना, माना कोण बराबर कितना यक्स। अब तीनों कोणों का अनुपात दिया गया है तो लिख लो भैया तीनों कोणों का योग कितना? 180 डिग्री, 180 डिग्री होता है। अब मैंने कहा क्या करना है आपको, मैंने कहा क्या करना है आपको, दो एक्स और तीन एक्स और चार एक्स, दो तीन पाँच चार नौ, नौ एक्स बराबर कितना? 180 डिग्री। तो कितना हो जाएगा? नौ दूनी का अठारह, कितना आया एक्स बराबर, एक्स बराबर कितना आया बताओ जल्दी से, 20 डिग्री। अगर एक्स बराबर 20 डिग्री है तो पहला कोण कितना हो जाएगा? टू एक्स बराबर कितना, टू और एक्स का मान कितना है? 20 डिग्री। तो two into twenty is equal to कितना? 40 डिग्री। तीनों कोणों का मान निकाल लेंगे बच्चों ऐसे ही।
दूसरा कोण हमारा थ्री एक्स है तो थ्री इंटू ट्वेंटी कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा हमारा साठ डिग्री। कितना हो गया, साठ डिग्री हो गया बच्चों। और चौथे की बात अगर मैं करूं तो ये आप लोग अपने से बता दो जल्दी से, चार एक्स है तो ये चार और गुणे एक्स का मान कितना है बीस डिग्री, तो कितना हो गया बच्चों अस्सी डिग्री हो जाएगा। कितना हो गया, अस्सी डिग्री हो जाएगा। बताओ इससे सरल कोई सवाल मिलेगा क्या, इससे सरल कोई सवाल मिलेगा क्या आपको, बताओ जल्दी से, इससे सरल सवाल कोई मिल सकता है क्या आप लोगों को? एकदम आसान सा सवाल है भैया। अब भैया देखो इसका सॉल्व भी आपके सामने दिया गया है, इसका सॉल्व भी मैंने आपको प्रोवाइड किया है बच्चों, मस्त तरीके से, एकदम शानदार तरीके से। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर दस, कोण सी बराबर नब्बे डिग्री, ये आपको सॉल्व दिया गया है बच्चों, देख लो एक बार, ये आपको सॉल्व दिया गया है बच्चों, ठीक है ना, <coughs> ठीक है ना बच्चों, ये आपको सॉल्व दिया गया है। अब आगे देखो भैया, अब आगे देखो भैया, ठीक है ना, अब आगे देखो, अब ये देखो भैया क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, तो बच्चों मजा आ रही है ना, समझाया भी जा रहा है उधर, पीडीएफ भी इधर सवाल सॉल्व करके डायरेक्ट आपको दी जा रही है, कितना बढ़िया से किया जा रहा है बच्चों। बस एक बार आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब कर दो बच्चे और शेयर कर दो बच्चे, जल्दी से जल्दी, है ना, जल्दी से जल्दी शेयर कर दो, और कुछ नहीं बच्चे, ठीक है ना, और कुछ नहीं करना, बस शेयर करना है। बच्चों जो बीस मार्च से बैच लॉन्च होने वाला है वो आपको एकदम फ्री में पढ़ाया जाएगा, परेशान मत हो, कोई भी परेशान मत हो बच्चे। चलो आगे देखो, अब आगे देखो बच्चे, ठीक है ना, चलो भैया अब आगे देखो, अब आगे देखो क्या है, बारह नंबर है, बारह नंबर क्या है, अब बारह नंबर सवाल है त्रिभुज एबीसी, कौन सा, एक त्रिभुज दे दिया गया है, क्या, एक त्रिभुज एबीसी दिया गया है, कोण ए बराबर सौ डिग्री, आराम से बनाओ कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा ये हो गया कोण एक त्रिभुज एबीसी, कौन सा, एक त्रिभुज है एबीसी, कौन सा भैया, एबीसी एक त्रिभुज दे दिया गया है। कह रहा है कोण ए बराबर कितना है, सौ डिग्री है। मैंने कहा ठीक है मान लो भैया कोण ए बराबर कितना है, सौ डिग्री है। फिर कह रहा है ए बी बराबर ए सी है, क्या है, ए बी बराबर ए सी है, तो ए बी बराबर ए सी कर लो, ये ए बी है और ये क्या है, ए सी है, क्या है, ए बी ये है और ए सी ये है बच्चों। कितना बढ़िया तरीके से सवाल सॉल्व हो रहा है, ए बी ये है, ए सी ये है, क्या है, ए बी बराबर ए सी। अब मुझे एक बात बताना बच्चों, एक प्रमेय आप लोगों ने पढ़ी होगी, क्या प्रमेय है, प्रमेय क्या है कि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, पढ़ी है ना, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण। बच्चों देखो एक बार जल्दी से, बराबर भुजाओं के क्या होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ये चीज आपको क्लियर है। क्या कह रहा है, यदि त्रिभुज ए बी सी में कोण ए बराबर कितना, सौ डिग्री, कोण ए बराबर सौ डिग्री। अब कह रहा है ए बी बराबर ए सी, ए बी बराबर तो कोण बी और कोण सी का मान ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो चलो बच्चों देख लो, अब ये त्रिभुज ए बी सी बन गया। अब कोण ए बराबर कितना है, कोण ए बराबर कितना दिया गया है, 100 डिग्री। अब भैया ए बी बराबर ए सी है, तो मैंने कहा कि एक प्रमेय होती है कि बराबर भुजाओं का योग, सॉरी बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो ए बी का सम्मुख कोण क्या है, सी है, और ए बी का ए सी का सम्मुख कोण क्या है, कोण बी है। तो कोण सी बराबर क्या हो गया, कोण बी हो गया। जब कोण बी और कोण सी दोनों बराबर हो गए तब क्या होगा बच्चों, जब कोण बी और कोण सी बराबर हो गए, अब देखो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग लगा दो। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री। कितना होता है बाबू, 180 डिग्री होता है। अब कोण ए का मान कितना, 100 डिग्री दिया गया है। अब कोण बी और कोण सी बराबर हैं, तो कोण बी की जगह में कोण बी ही रहने दो और कोण सी की जगह क्या रख दो, कोण बी रख दो, है ना। अब कितना हुआ, 180 डिग्री। तो अब देख लो बच्चों, कोण टू कोण बी, कोण बी कोण बी जोड़ लो तो कितना हो जाएगा, टू कोण बी, और ये 100 डिग्री प्लस में इधर जाएगा तो माइनस में, तो 180 डिग्री माइनस में 100, कितना 180 डिग्री माइनस में 100, तो कितना हो जाएगा बच्चों, टू कोण बी बराबर कितना हो जाएगा, 80 डिग्री। कितना, 80 डिग्री। तो दो से कटेगा तो कितना आएगा, 40 डिग्री। कोण बी बराबर कितना आया भैया, 40 डिग्री आया। बताएंगे एक बार, क्लियर है क्या सभी को, क्लियर है क्या सभी को, क्लियर है क्या सभी को? दो कोण बी बराबर कितना आया, 40 डिग्री, और कोण बी और कोण सी बराबर हैं तो कितना आएगा, कोण बी का मान कितना आया, 40 डिग्री, और कोण सी का मान कितना आया, 40 डिग्री। बच्चों मैं यहाँ पे समझा दे रहा हूँ कि हर एक सवाल समझा रहेगा, है ना, हर एक सवाल आपको पता रहेगा, है ना, क्योंकि आप लोग नाइन्थ पढ़ ही चुके हो पूरा। और उसके बाद ये पीडीएफ आपको दे दी ही जा रही है। क्या ये पीडीएफ देखो आपको दी ही जा रही है, ये देखो बच्चों आपको पीडीएफ दिया ही गया है। क्वेश्चन नंबर बारह, ये क्वेश्चन नंबर आपको क्या बच्चों, ये देखो आपको पीडीएफ क्या हो गई बच्चों, ये क्वेश्चन की पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दी जा रही है बच्चों, ये देख लो एक बार जल्दी से, ये पीडीएफ आपको दे दी जा रही है। क्या एबीसी त्रिभुज दिया गया है, कोण ए बराबर 100 डिग्री, ए बी बराबर ए सी, कोण बी और कोण सी ज्ञात करना है। सीधे सीधे आपको पूरा करा दिया जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही है, ठीक है ना, है ना। चलो भैया देख लो एक बार, एक बार देख लो बच्चे, ठीक है ना। अब आगे देखो, है ना, अब आगे देखो बच्चा, अब आगे देखो, एकदम आसान आसान से करवा देना है। अब अगला देखो भैया त्रिभुज, अब बच्चे ये वाला कर लो, ठीक है ना, अब ये कर लो बच्चे, ठीक है ना, ये सवाल करो, ये सवाल एकदम आसान सा है। एक चतुर्भुज के तीन चार कोणों का योग कितना है, तीन पाँच चार छः के अनुपात में है, तो इस चतुर्भुज के कोण ज्ञात करें। अब मुझे बताओ चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है। एक चतुर्भुज के चार कोण दिए गए, इनका अनुपात। अब चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात बता दो एक बार जल्दी से, है ना।
चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात बता दो कितना होता है, है ना। चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात 360 डिग्री का होता है बच्चों, चारों कोणों का योग। अरे एक चतुर्भुज है, इसके चारों कोणों का योग देखो, कोण ए बी सी डी कितना, ए बी सी डी। अब चारों कोणों का योग बताओ बच्चों कितना, 360 डिग्री। कितना, कोण ए प्लस में कोण बी प्लस में कोण सी प्लस में कोण डी, है ना। कोण डी कितना हो गया, 360 डिग्री। अब कोण ए तो कितना हो जाएगा, ए तीन है तो तीन यक्स कर लो, बी कितना है पाँच है तो पाँच यक्स कर लो, क्या पाँच यक्स कर लो, सी कितना है चार है तो चार यक्स कर लो, है ना। और डी कितना है बच्चों, छः है तो छः यक्स कर लो, है ना। अब बराबर कितना दिया है 360 डिग्री। अब तीन पाँच आठ चार बारह छः अठारह यक्स बराबर कितना 360 डिग्री, कितना 360 डिग्री। तो 18 से काट दो, 18 दूनी का 36, कितना आया भैया यक्स बराबर 20 डिग्री, कितना यक्स बराबर 20 डिग्री। अब कुछ नहीं करना, 20 से 3 में मल्टीप्लाई कराओ, 20 से 3 में मल्टीप्लाई कराओ तो आएगा एक ठो 60 डिग्री, एक ठो आएगा कितना 20 पंचे 100, 5 से मल्टीप्लाई 100 डिग्री, एक में 20 से कराओ ये आएगा 80 डिग्री, फिर इसमें भी 20 से कराओ ये आएगा 120 डिग्री। चतुर्भुज के कोण ज्ञात हो गए 60 डिग्री, 100 डिग्री, 80 डिग्री, 120 डिग्री। बताओ कितना आसानी से, एकदम आसानी से सवाल कराया जा रहा है। इससे आसान सवाल नहीं मिलेगा आपको कभी भी, कभी भी नहीं मिलेगा बच्चों। इससे आसानी से सॉल्व कराना और इससे आसान सा सवाल कभी नहीं मिलने वाला है। चलो भैया देख लो, अब आगे देख लो, है ना। चलो भैया अब आगे देखो, देखो एक बार इस सवाल को भी मैंने आगे कराया हुआ है, है ना, इस सवाल को भी मैंने आगे कराया हुआ है बच्चों, ठीक है ना। चलो भैया अब देख लो एक बार जल्दी से। अब प्रश्नोत्तर नंबर 19 करना है, अब प्रश्नोत्तर नंबर 19 करना है अपने को, ठीक है ना। ये मैंने एक्स्ट्रा सवाल भी आपको बता दिया, ये पीडीएफ में नहीं है, है ना, हम लोगों को 15 सवाल बताने हैं। तो बच्चों चलो ठीक है ना, ये सवाल मैंने आपको करा दिया। अब 19 नंबर सवाल देख लो आप लोग, 19 नंबर सवाल देख लो आप लोग, कितना आसान सा सवाल होगा। 19 नंबर सवाल देख लेते हैं। 19 नंबर सवाल में क्या है, क्या है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा दी गई है चार रूट तीन। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा कितनी दी गई है, चार रूट तीन दी गई है, ठीक है ना। अब भैया उसका क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज ये देखो बना दिए, समबाहु त्रिभुज कितना समबाहु त्रिभुज बन गया, क्या है ए बी सी है समबाहु त्रिभुज, क्या है ए बी सी है समबाहु त्रिभुज। अब कह रहा है जिसकी भुजाएं कितनी है चार रूट तीन, क्या चार रूट तीन, तो कितनी हो जाएगी चार रूट तीन, ये भी चार रूट तीन, ये भी चार रूट तीन, ये भी, क्यों, क्योंकि समबाहु त्रिभुज की क्या तीनों भुजाएं क्या होती है बराबर होती हैं, समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होती हैं बेटा। अब देखो अब कह रहा है उसका क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल का आसान सा फॉर्मूला है, आसान सा, रूट तीन बटे चार करो और जो भुजा हो उसको दो बार गुणा कराओ, जो भुजा हो उसको दो बार गुणा कराओ, बस जो भुजा उसको दो बार गुणा कराओ। चार से चार काट दो, रूट तीन रूट तीन का गुणा तीन हो जाएगा और गुणे में चार रूट तीन और है तो बराबर चार तिहाई बारह रूट तीन कितना हो गया, बारह रूट तीन कितना आ गया बच्चों बताएंगे एक बार, इसका एरिया कितना आया भैया, बारह रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, कितना सेंटीमीटर स्क्वायर बताओ। क्लियर है सवाल, क्लियर है सवाल, क्लियर है बाबू? बताओ बाबू, सरल सरल है एकदम, एकदम सरल बना, बहुत बढ़िया से कराया जाएगा बच्चों। बहुत कम सब लाइक बच्चे कर रहे हो, चलो भैया बढ़ा दो जल्दी से, सब्सक्राइबर की संख्या बढ़ा दो, तब मैं आगे सवाल करा दूं बच्चे और सवाल आगे करवाऊं, ठीक है ना। चलो जल्दी जल्दी बढ़ा दो भैया, एक बार फिर आपको बढ़िया सुंदर सा गाना वाना भी सुनाया जाएगा, मस्त तरीके से सारे काम किए जाएंगे बच्चों। चलो आ जाओ भैया, तेजी से आ जाओ, है ना। अब भैया अब आगे देख लो, उन्नीस नंबर सवाल हो गया। अब आगे देखो बच्चों, उन्नीस नंबर हो गया। अब आगे देखो बच्चे, है ना। अब ये घनाभ देख लो बच्चे, घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जो पंद्रह मीटर लंबा, बारह मीटर चौड़ा और चार दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। क्या है इतना भैया, ये क्या दिया गया, घनाभ दिया गया। घनाभ कैसा होता है, घनाभ कैसा होता है, आयताकार होता है, सबको पता है, है ना। पंद्रह मीटर लंबा है, क्या है, एल बराबर पंद्रह मीटर है। घनाभ कैसा है, एल बराबर पंद्रह मीटर लंबा। और फिर कह रहा है चौड़ा कितना है, चौड़ा कितना है मतलब बी बराबर, बी बराबर, बी मतलब ब्रेड्थ होता है ना, चौड़ा कितना है बारह मीटर है और कितना भैया चार दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। एच बराबर कितना है चार दशमलव पाँच मीटर, कितना है बाबू चार दशमलव पाँच मीटर है बच्चे। अब कुछ नहीं करना, इसका पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है नोट कर लेना। पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, ये होता है टू एल एच प्लस में बी एच। क्या बच्चों, एल एच प्लस में बी एच। अब देखो बच्चे टू बी एच, अब टू और कितना भैया टू एच कॉमन हो गया तो बचेगा कितना एल प्लस बी। देख लो इसमें से टू और एच इसमें भी है, टू और एच दोनों को कॉमन ले लिया, इसमें बचा है एल, इसमें बचा बी, तो एल प्लस बी ब्रैकेट में आ गया। अब एच कितना दिया गया चार दशमलव पाँच, तो दो गुणे चार दशमलव पाँच और ब्रैकेट में कितना है एल कितना है पंद्रह है और बी कितना है बारह है, पंद्रह बारह कितना हुआ सत्ताईस। अब कितना हुआ बच्चे देख लो एक बार, और चार दूनी आठ, चार दो से साढ़े चार मल्टीप्लाई कराएंगे नौ आएगा। इन दोनों का मल्टीप्लाई कराओगे तो नौ सते तिरसठ और नौ दूनी अठारह, छः चौबीस कितना आया दो सौ तिरालीस centimetre square, metre sorry metre square. देखो कितने आसानी से सवाल सॉल्व हो गया, कितने आसानी से सवाल सॉल्व हो गया, दो सौ तिरालीस मीटर स्क्वायर। देखो कितने आसानी से सवाल सॉल्व हो गया बच्चे, कुछ है नहीं बच्चे, कुछ नहीं है सवाल में, है ना। केवल मैंने कहा लंबाई लिख लो, चौड़ाई लिख लो, ऊंचाई लिख लो, पार्श्व पृष्ठ का फॉर्मूला लगा दो बस, पार्श्व पृष्ठ का फॉर्मूला लगा दो बस।
अब आगे सवाल देखते हैं, अब आगे सवाल देखते हैं बच्चों। अब क्या लिखा हुआ है, अब क्या लिखा हुआ है, अगला सवाल देखो। एक घन का कोर दिया गया है, एक घन का कोर मतलब क्या भैया, घन की एक भुजा दी गई है, कितनी, ए बराबर मान लो चौदह दिया गया है, इसका आयतन निकालना है तो लिख लेना, नोट कर लेना, घन का आयतन होता है क्या, ए क्यूब। क्या होता है घन का आयतन, क्या होता है, नोट कर लेना बच्चों, घन का आयतन बराबर होता है ए क्यूब। ए क्यूब का मतलब ए बराबर कितना दिया गया है, कोर चौदह दिया गया है, तो चौदह गुणे चौदह गुणे चौदह कितना होगा बच्चे, चौदह चौदह हम एक सौ छियानवे होता है, और गुणे चौदह कर लो भैया, चौछंगे चौरासी की चार, और चौदह नवैया में एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस और आठ कितना होगा, एक सौ छब्बीस और आठ कितना होगा, चौंतीस होगा, और कितना भैया चौदह इक्के में चौदह तीन सत्रह, कितना बच्चे, चौदह तीन सत्रह और दस सत्ताईस, कितना होगा, सत्ताईस सौ चौवालीस सेंटीमीटर क्यूब। देखो कितना आसान सवाल है, केवल चौदह का क्यूब कर देना है और कुछ नहीं करना। क्या कर देना है, चौदह का क्यूब कर देना है, केवल चौदह को तीन बार गुणा करा देना है और कुछ नहीं है बेटा, कुछ नहीं है, ठीक है ना। अब भैया एक सवाल और देख लो, इसका देखना है तो ये भी बच्चे सवाल देखो एक बार जल्दी से। यदि किसी गोले की त्रिज्या कितनी है, सात सेंटीमीटर, are कितना है, सात सेंटीमीटर है, कह रहा है आयतन निकालो। आयतन क्या होता है गोले का, गोले का आयतन क्या होता है बाबू, तो गोले का आयतन होता है क्या, चार बटे तीन पाई आर क्यूब. क्या बच्चे, पाई आर क्यूब. अब बच्चों देखो चार बटे तीन है और पाई का मान कितना है, बाईस बटे सात है, लिख लो आर क्यूब. आर कितना है, सात गुणे सात गुणे सात, सात से सात कैंसिल। अब भैया आगे देखो, इसका मल्टीप्लाई बस आप लोग करवा लेना, आंसर आ जाएगा। बाईस चौके अट्ठासी, अट्ठासी और गुणे में उनचास और बटे में तीन कर लेना, आंसर आ जाएगा आपका। क्या आंसर आ जाएगा, एक सेकंड लगेगा बच्चों, आंसर आ जाएगा भैया। तो क्लियर है आपको, है ना, क्लियर है आपको। चलो भैया अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं। ये बात क्लियर आपको, सारे सवाल बच्चों, सवालों की पीडीएफ आपको दे दी गई है बच्चों, सवाल को सॉल्व कराया जा चुका है। यहाँ देखो बच्चों, ये सवाल आपके सॉल्व हैं, ये सवाल आपका देखो, ये घनाभ वाला सवाल सॉल्व है, क्या घनाभ वाला सवाल सॉल्व है। अब आगे देखो बच्चों, घन का कोर घन वाला सवाल सॉल्व है, ठीक है ना। देखो बच्चे अब आ जाते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पे। क्या बच्चों, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर आ जाते हैं, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर चलते हैं। अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर चलते हैं। अब पंद्रह क्या, पंद्रह क्या, पंद्रह से ज्यादा सवाल सॉल्व हो गए हैं, पंद्रह से ज्यादा सवाल सॉल्व हो गए हैं बच्चों। अब देखो, अब अगला सवाल क्या कह रहा है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें आठ प्रश्न होंगे कुल। कितने प्रश्न होंगे? कुल आठ प्रश्न होंगे, जिसमें से आपको चार करना है, तो हम लोग केवल चार सॉल्व कराएंगे बस, है ना। तो पहला सवाल क्या है, बहुपद थ्री एक्स की power four minus four x cube minus three x minus one को किससे भाग करना है, किससे भाग करना है बताओ एक बार। यक्स माइनस वन से भाग करना है कि नहीं, यक्स माइनस वन से भाग करना है। तो देखो बच्चे भाग आपको यहाँ पे करवा दिया गया है, देख लो एक बार जल्दी से, भाग आपको करवा दिया गया है, देख लो एक बार जल्दी से। ये देखो पूरा का पूरा भाग है बच्चों आपका, क्या कराया गया है, x minus one, three x की power four minus four x cube minus three x minus one. अब क्या करना है, देखो यहाँ पे थ्री एक्स की पावर फोर है। अब बच्चों क्या करना है, यहाँ पे थ्री एक्स की पावर फोर लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, थ्री एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई करा दो, थ्री एक्स क्यूब से एक्स में मल्टीप्लाई, थ्री एक्स की पावर फोर क्या हो गया, थ्री एक्स की पावर फोर हुआ। अब थ्री एक्स क्यूब से माइनस वन में मल्टीप्लाई कराओ तो कितना आएगा, माइनस प्लस है, ये माइनस है, माइनस थ्री एक्स क्यूब, ये माइनस थ्री एक्स क्यूब हो गया। अब बच्चों जब घटाते हैं, जब घटाते हैं तो क्या होता है, साइन परिवर्तित तो होता है। क्या होता है, साइन परिवर्तित तो होता है। तो बच्चों ये क्या हो गया, minus x cube minus three x, ये कट गया और ये चार में से तीन गया कितना, यक्स, और बड़े वाले का साइन माइनस है इसलिए माइनस और माइनस तीन एक्स को उतार लिए, है ना, माइनस तीन एक्स को उतार लिए। ये सवाल बच्चों मैंने आपको जो पिछली कक्षा ली है कक्षा नौ की, उसमें बहुत प्यार से समझाया है, एकदम धीरे धीरे, एकदम धीरे धीरे आराम से समझाया, क्योंकि एग्जाम का टाइम है इसलिए आपको तुरंत समझा देना है। आपके इंग्लिश वाले सर भी वेट कर रहे हैं, है ना, इंग्लिश वाले सर भी आपके वेट कर रहे हैं। अब आगे देखो आया कितना, माइनस एक्स क्यूब माइनस में थ्री एक्स, क्या आया, एक्स क्यूब माइनस में थ्री एक्स। अब देखो भैया यहाँ माइनस है तो सीधे से माइनस यहाँ मल्टीप्लाई कराना है, एक्स क्यूब है यहाँ पे एक्स है तो दो या तीन एक्स है, यहाँ एक एक्स है, यहाँ दो एक्स से मल्टीप्लाई करा दो बस, है ना। तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कराए तो एक्स स्क्वायर से एक्स में मल्टीप्लाई एक्स क्यूब और एक्स माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, और एक्स स्क्वायर से वन में मल्टीप्लाई कराओगे तो एक्स स्क्वायर। अब घटा दो बेटा तो माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, ये दोनों कट गए। अब यक्स स्क्वायर माइनस में उतार दो, माइनस थ्री एक्स ये भी उतार दिए। अब देखो बच्चों माइनस एक्स स्क्वायर है यहाँ, यहाँ पे माइनस है ना तो माइनस का मल्टीप्लाई, यहाँ पे दो एक्स है, यहाँ पे केवल एक एक्स है, तो बच्चों क्या करेंगे, यहाँ पे दो एक्स है, यहाँ पे केवल एक एक्स, तो एक एक्स से मल्टीप्लाई करा दो तो एक्स स्क्वायर आ गया, है ना, और माइनस में एक्स और एक्स से मल्टीप्लाई माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और एक्स से वन में गुणा तो एक्स हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा ये, और यहाँ पे क्या बचेगा माइनस तीन और एक क्या हो जाएगा बच्चों, ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, तीन एक चार माइनस चार एक्स और माइनस में वन। उसी तरह बच्चों माइनस चार से यहाँ पे गुणा करा दो और माइनस चार और एक्स कितना हुआ माइनस चार एक्स और माइनस में कट गया बच्चों, आ गया पांच, ठीक है ना बच्चों, आ गया क्या पांच आ गया बच्चों। सवाल खत्म, सवाल खत्म, भाग हो गया बच्चे। अब आगे देखो, अब आगे देखो बेटा, अब आगे देखो बच्चे, ठीक है ना, अब आगे देखो। अब अगला सवाल है, सिद्ध करें कि आयत का प्रत्येक कोण एक समकोण होता है। क्या आयत का प्रत्येक कोण एक समकोण होता है? आयत का सिद्ध क्या करना है, आयत का प्रत्येक कोण एक समकोण है, देख लेना बच्चों, ठीक है ना। अब सवाल कैसे होगा, सवाल कैसे होगा, ठीक है ना। सवाल कैसे होगा देखो बच्चों, एकदम आसान सा सवाल है, कुछ है नहीं, कुछ है नहीं बच्चों। देखो ये सवाल एकदम सॉल्व है आपके सामने। एक आयत दिया गया है क्या, ए बी सी डी, कैसा आयत दिया गया, एक आयत दिया है ए बी सी डी आयत दिया गया है। अब ए बी सी डी में कोण ए बराबर मान लिया हमने कितना, हमने मान लिया, इसको मान लो भैया कितना, कोण ए बराबर 90 डिग्री, ए बराबर 90 डिग्री मान लिए। अब कह क्या रहा है, सिद्ध कर दो कि ये जो आयत है आपका, इसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री है, कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी, सब कोण 90 डिग्री है, ये हमको सिद्ध करना है। अब देखो भैया, अब ए बी सी डी एक आयत है, क्या कह दिया गया है, एक आयत का कोण क्या होता है, सब समकोण होता है, प्रत्येक कोण समकोण। तो ये तो बता दिया गया ना कि वो आयत है। तो बच्चों क्या, तो चूंकि त्रिभुज A B C D, sorry चतुर्भुज ए बी सी डी एक आयत है, तो ए बी जो आयत होता है वो समांतर चतुर्भुज होता है, है ना, जो आयत होता है वो समांतर चतुर्भुज होता है। तो क्या हो जाएगा, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। अब बच्चों अब देखो जब समांतर चतुर्भुज हो गया तो ये वाली भुजा और ये ए डी और बी सी दोनों क्या हो जाएंगी, समांतर हो जाएंगी। और जब समांतर रेखाओं को कोई एक तिर, जब इसको बढ़ाएंगे और इसको बढ़ाएंगे तो इसको कौन सी रेखा काटेगी, ए डी का, ए बी काटेगी ना, ए बी काटेगी। तो बच्चों जब इसको घटा काटेगी ए बी, तो बच्चे एक चीज याद रखना कि जब तिर्यक कोई रेखा काटती है तो जो बच्चे कोण होता है एक तरफ वाले, वो दोनों क्या होते हैं, अंतःयुग्म बराबर होते हैं। ये चीज मैंने आपको पढ़ाई होगी, ये चीज मैंने आपको पढ़ाई थी, ये वाली बच्चों याद है, ये याद है ना, ये याद है कि नहीं याद है, है ना। क्या भैया यूक्लिड की विवाद, यूक्लिड का प्रमेय जब मैं पढ़ा रहा था, यूक्लिड का प्रमेय है ना, अभिधारणाएं जो आई थी ना, अभिधारणाएं वगैरह जब मैं पढ़ा रहा था पांचवा लेसन, तब आपको पूरा का पूरा ये सी चीजें कंप्लीट करवाया था, पूरा का पूरा चीजें कंप्लीट करवाया था। अब कोण ए प्लस कोण बी बराबर कितना आ जाएगा, 180 डिग्री। जब 180 डिग्री, देखो यहाँ पे लिख भी दिया, ए डी समानांतर बी सी, ए बी एक तिर्यक रेखा काटती है। अब देखो ए बराबर कितना मैंने 90 डिग्री माना है, 90 रख दिया, कोण बी बराबर 180 डिग्री, कोण बी बराबर 90 डिग्री। अब आपको कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना, बस लिख लेना है कोण सी और कोण डी बराबर 90 डिग्री। इसी प्रकार, इसी प्रकार कोण सी कोण डी बराबर 90 डिग्री, अतः आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। खत्म कहानी, खत्म कहानी बच्चों, ठीक है ना, खत्म कहानी, और कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। अब भैया अब आगे देखो, अब आगे देखो बेटा, thank you Prachi बेटा। चलो चलो भैया अब अगला सवाल देखो, और एकदम सरल सा सवाल एक तो देखते हैं। ये 35 नंबर देख लेते हैं, 35 नंबर देख लो। एक अस्पताल के एक रोगी को प्रतिदिन 7 सेंटीमीटर व्यास वाले एक बेलनाकार कटोरे में क्या सूप दिया जाता है। अस्पताल में कोई रोगी एडमिट है, उसको क्या दिया गया बच्चे, 7 सेंटीमीटर व्यास का एक कटोरा है, एक कटोरा था बच्चे, ये ये कुछ कटोरा था बेलनाकार, इसका व्यास कितना था, 7 सेंटीमीटर का, कितना, 7 सेंटीमीटर का।
इसमें इसको सूप भर के दिया जाता है। आप लोग सूप पीते हो ना, सूप पीते हो ना बच्चों, बताओ एक बार, है ना, पी के, चलो भैया बताओ एक बार जल्दी से, सूप पीते हो ना, है ना, ठीक है ना। चलो भैया अब आगे देखो तो सूप का जो व्यास दिया गया है सात सेंटीमीटर दिया गया है। अब एक बेलन कटोरे में भर के दिया जाता है, कटोरा चार सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरा जाता है। कितना? चार सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरा जाता है। अब चार सेंटीमीटर ऊंचाई का मतलब क्या? चार सेंटीमीटर ऊंचाई का क्या? चार सेंटीमीटर मतलब ये ऊंचाई कितनी हो गई? चार सेंटीमीटर, है ना। व्यास कितना दिया गया है? व्यास दिया गया है कितना? व्यास दिया गया है सात, तो त्रिज्या क्या हो जाएगी? सात बटे दो सेंटीमीटर। कितनी? सात बटे दो सेंटीमीटर। अब ऊंचाई क्या दी गई है? चार सेंटीमीटर, तो एच बराबर कितना? चार सेंटीमीटर। अब मुझे एक बात बताओ, बेलन का आयतन क्या होता है? बेलन का आयतन बताओ कौन होता है बच्चे? बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच. क्या होता है बच्चे? पाई आर स्क्वायर एच. अब पाई की वैल्यू क्या? बाईस बटे सात। आर की वैल्यू कितनी? आर की वैल्यू कितनी बताई? सात बटे दो, और गुणे में सात बटे दो, और गुणे में कितना? एच का मान कितना? चार है, चार लिख दो। दो दूनी का चार और चार कट गए, एक सात से एक सात कट गया, कितना है? एक सौ चौवन सेंटीमीटर क्यूब। बेला गोले का मतलब जानते हो बेटा, एक कटोरे में जो सूप आता है, एक कटोरे में जो सूप आता है भाई, जितना उसका आयतन होगा उतना ही ना सूप आएगा। तो एक कटोरे में कितना सूप आता है? एक सौ चौवन सेंटीमीटर क्यूब सूप आता है। अब दो सौ पचास लोगों को एक एक कटोरा दिया जाता है तो कितने, दो एक सौ चौवन से दो सौ पचास में गुणा करा दिया जाए तो दो सौ पचास लोगों का निकल जाएगा, है ना। अब क्या करो भैया, एक सौ चौवन से दो सौ पचास में गुणा करा दो तो आएगा कितना भैया, आएगा कितना बच्चों, जरा एक बार बताओ कितना आएगा? अड़तीस पांच सौ। कितना बच्चे? अड़तीस पांच सौ बच्चे। ये आ गया सेंटीमीटर क्यूब। ये इतना सूप क्या बच्चे पूरा यूज होता है, है ना। अगर मुझे इसको लीटर में बनाना है, इसको लीटर में बनाना है तो क्या करेंगे, एक बच्चे क्या करना है, एक हजार का भाग दे दो और कुछ मत करो, एक हजार का भाग दे दो तो एक सौ अड़तीस क्या बच्चे, अड़तीस दशमलव पाँच कितना हो जाएगा, अड़तीस दशमलव पाँच लीटर। कितना सूप का प्रयोग होता है? एक सौ अड़तीस दशमलव पाँच लीटर का। कितने का? अड़तीस दशमलव पाँच लीटर का। अब चलो इसको साफ साफ दिखा देता हूँ, इसको एकदम साफ साफ दिखा देता हूं बच्चों, देख लो। ये देखो भैया, ये एकदम साफ साफ दिया गया है। एक व्यास है सात सेंटीमीटर का, बेलनाकार कटोरे की त्रिज्या इतनी दी गई है, ऊंचाई ये दिया गया है, बेलन का आयतन ये आ गया बच्चों। दो सौ पचास रोगियों के लिए सूप है तो एक सौ चौवन गुणे दो सौ पचास कर लिए, अड़तीस पांच सौ आ गया। अब इधर देखो अड़तीस पांच सौ बटे में एक हजार लीटर हो गया तो अड़तीस दशमलव पांच लीटर आंसर आ गया। क्लियर कहानी, क्लियर कहानी, क्लियर कहानी बताओ एक बार जल्दी से।
बच्चे एक बार बता देता हूँ, नाइन्थ में आपको मैंने ये सवाल भी करवाया है, जो मैं से मेरे से नाइन्थ में पढ़ा है बच्चे वो सब जानता होगा कि मैंने ये सवाल एकदम डिट्टो मैंने क्लास में करवाया है, डिट्टो। तब एकदम आसानी से पढ़ाया जाता है, एकदम धीरे धीरे एकदम बढ़िया से एक्सप्लेन किया जाता है, है ना, एकदम बढ़िया से एक्सप्लेन किया जाता है, ठीक है ना बच्चों। चलो अब आगे देखो, है ना, आगे देखो बच्चे, है ना, सब लोग समझ गए हो जाते होंगे बच्चे, सब लोग एक तरफ से, है ना। चलो भैया अब अगला सवाल देख लो, अब अगला सवाल देख लो बच्चे, सिद्ध करें। चलो भैया अब अगला सवाल, एक सवाल ये वाला देख लेते हैं बच्चों, ये सवाल भी एकदम आसान है, ये सवाल भी एकदम आसान है। लास्ट वाला सवाल, दो चर वाले रैखिक समीकरण थ्री बराबर टू एक्स प्लस वाई का आलेख खींचना है। क्या? थ्री बराबर टू एक्स प्लस वाई का आलेख खींचना है। देखो बच्चे कितना आराम से खींच जाएगा, बहुत आसान सा सवाल है, इससे ज़्यादा आसान सवाल कुछ नहीं बनता, इससे ज़्यादा आसान सवाल कोई नहीं है बच्चों। सैंतीस नंबर कितना, किसका आलेख खींचना है, three plus two x y का, थ्री बराबर टू एक्स प्लस वाई। जितने बच्चे पढ़े होंगे उनको बताया गया होगा कि अगर रैखिक समीकरण होता है, एक समीकरण होता है तो उसकी रेखा कैसी होती है, एक सरल रेखा होता है ना उसका आलेख। अगर एक समीकरण हुआ, एक समीकरण हुआ, अगर वो रैखिक है, रैखिक समीकरण मतलब समीकरण की घात एक है, है ना, तो बच्चे क्या उसका आलेख क्या होता है, एक सरल रेखा होती है। अब बच्चों देखो थ्री बराबर टू एक्स प्लस वाई, तो वाई बराबर क्या लिख सकते हैं, वाई बराबर थ्री है इधर, ये टू एक्स प्लस में उधर जाएगा माइनस में, three minus two x, x बराबर जीरो पुट कर दो, x बराबर जीरो रख दो बच्चों, तो three minus two into zero बराबर तीन। x की वैल्यू रखते चले जाओ, यहाँ पे x की वैल्यू रखते चले जाओ, y का मान मिलता चला जाएगा। जो भी रख लो भैया, जो भी रख लो सब आपकी मर्जी, जो भी रख लो सब आपकी मर्जी। Y बराबर तीन आ गया। अब x बराबर क्या रख दो, एक रख दो, तो जब x बराबर एक रखोगे तो y का मान आ जाएगा एक, x का मान एक रखोगे y का मान एक आएगा। अब बच्चों ये हो गया जीरो तीन, एक बार जीरो x का मान रखें तो तीन आया, एक बार x का मान एक रखें तो एक आया। अब देखो भैया, अब देखो बहुत आराम से, अब बहुत आराम से सवाल देखो। अब क्या कह रहा है, x बराबर जीरो है तो x तो जीरो है और y कितना है, तीन है, तो एक दो तीन, कितना तीन चले, तो पॉइंट कहाँ पे मिला, जीरो और तीन, y अक्ष पर मिला, तो ये हो गया एक पॉइंट। अब कह रहा है एक और एक, तो एक क्या है, यक्स एक्सिस का एक, यक्स एक्सिस का एक मतलब ये, और वाई एक्सिस का क्या भी एक, तो वाई एक्सिस का एक। अब दोनों को मिला दो भैया, तो इस पॉइंट पे दोनों मिल रहे हैं। अब दोनों से मिला के एक रेखा खींच दो, यही हो गया इसका आलेख, यही हो गया इसका आलेख। तो बच्चों बताओ एकदम सरल था ना, एकदम आसान सा सवाल था ना, एकदम एकदम आसान सा सवाल था ना बच्चों।
पूरा क्वेश्चन का पीडीएफ मिल जाएगा बच्चों, पूरे के पूरे सवाल का पीडीएफ मिल जाएगा बच्चों। तो क्लास हम अपनी यहीं तक रखते हैं बेटा, क्या क्लास हम अपनी यहीं तक रखेंगे और फिर मिलेंगे बच्चों अगली क्लास में आप लोगों से। आप क्योंकि आप लोगों की अब अंग्रेजी की सब्जेक्टिव की क्लास चलने वाली है, क्या अंग्रेजी का पूरा सब्जेक्टिव आपको बताया जाएगा। फिर उसके बाद तो मैथ आपको आपको पूरी पूरी वीडियो आ, क्या अवेलेबल करवा ही दी गई, पूरा पीडीएफ आपको दे ही दिया गया है, है ना, ठीक है ना बच्चों। चलो भैया, तो भैया अब आप लोग अपने से बढ़िया करिएगा भैया, ठीक है ना, ठीक है ना बच्चों। चलो भैया फिर चलते हैं और मिलेंगे आपसे बच्चे अगली क्लास में बढ़िया शानदार से सवालों के साथ, शानदार से सवालों के साथ मिलेंगे बच्चों। बस एक काम करते हैं बच्चों, हमेशा एक चीज़ याद रखिए, हमेशा एक चीज़ याद रखिए, जो प्रॉपर क्लास चलती हैं, जो प्रॉपर क्लास चल रही है उस प्रॉपर क्लास को देखने का ज़रूर प्रयास करिए। प्रॉपर क्लास को देखने का प्रयास करेंगे, hundred percent, hundred and ten percent आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी मैथ, बहुत अच्छी हो जाएगी। ये मैं आज आपसे वादा करके जा रहा हूं बच्चे। DLS Education Vidyakul से आप पढ़ते रहिए, मैथ्स पढ़ते रहिए बच्चों, आपका 100% मैथ्स में इंप्रूवमेंट होगा, मैथ्स में 100% इंप्रूवमेंट होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, है ना, दो राय नहीं है बच्चों। चलो भैया, ठीक है ना, ठीक है ना, चलो भैया चलते हैं, फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में बच्चों। तब तक के लिए सभी को बाय बाय।
क्वेश्चन पेपर का आंसर पीडीएफ के रूप में डाउनलोड करने के लिए आपको फटाफट से अपने मोबाइल फोन के गूगल क्रोम ब्राउजर में आ जाना है और सर्च करना है DLS एजुकेशन, जो चैनल का नाम है। जैसे ही आप सर्च करिएगा आपके सामने इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा DLS education Mantu sir, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा मेरा ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। अगर आपने अभी तक व्हाट्सअप से और टेलीग्राम से नहीं जुड़ा है तो जल्दी से क्लिक करके इसमें आप जुड़ सकते हैं। साथियों फटाफट से जुड़ना जरूर। उसके बाद से आपको नीचे जाना है, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है class ninth annual exam 2024 answer key, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं ये सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो वहां पर नाम लिख करके आ जाएगा जिस भी सब्जेक्ट का आंसर की प्राप्त करना है पीडीएफ के रूप में। तो यहाँ पे अपडेट बार बार किया जा रहा है, अपडेट हो चुकी है हिंदी वाली और सोशल साइंस वाली। तो हिंदी वाले पे आप क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करिएगा तो इस तरीके से ओपन हो जाएगा और आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। जैसे नीचे जाइएगा तो आप लोग को यहाँ पे जो होगा वीडियो के रूप, वीडियो के रूप में मिल जाएगा और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा जो आपकी एग्जाम में बेहतर आप जाकर के कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे आपको दिया गया है जो आपके पेन से पेपर से लिखा गया है। जिस प्रकार से आपका कॉपी मिलेगा ये सब कुछ हूबहू उसी प्रकार।